चकरवाती तुफान फैनी के मदेनजर इस्ट कोस्ट रेलवे ओडिशा ने एक सो तीन ट्रेनों को रद कर दिया यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते वे ट्रेनों को रद करने का ये फैसला लिया गया और इसके लावा भूमनेश्वर और पूरी के और जाने वाली ट्रेनों को आज श्याम से रोका दिया जाएगा वन चकरवाती तुफान फैनी के ओडिशा के पूरी में दस्तक देने की आशंका के चलते सुरक्षा बलो को हाई अलर्ट पर रखा गया और 30 जिलों में रह रहे लोगों को सुरक्षित इलाकों में पहुंचाया जा रहा है आपको बता दें कि नए पूर्वा अनुमान के मुताबिक 1999 के सूपर साइकलोन के बाद फैनी को सबसे खतरनाक चकरवात माना जा रहा है इस दुरान हवा की रफतार 175 किलोमेटर प्रती घंटे के आसपास रहने की संभावना जताई गई और साथी चकरवात के चलते ओडिशा में सभी स्कूल कोलेजों को भी बंद रखने के आदेश दिये गए और सभी शक्षनिक संस्थाव में दो मई से तीन दिनों तक अवकाश भी घोशित किया गया वहिसुरक्षा के मदेनजार राज्ये में सभी डॉक्टरों और सभी स्वास्ते सेवाकर्मियों के छुटियां 15 मई तक पूरी तरह से रद कर दी गई आपको फिर से बता दें कि चकरवाती तुफान फैनी के मदेनजार अभी इस्ट कोस्ट रेलवे ने ओडिशा में 103 ट्रेनों को पूरी तरह से रद कर दिया और ये फैसला यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते वे किया गया और इसके लावा भूमनेश्वार और पूरी के ओड़ जाने वाली सभी ट्रेनों को आज शाम तक रोका गया है विचकरवाती तुफान फैनी के ओडिशा के पूरी में दस तक देने की आशंका के चलते सुरक्षा बलों को भी पहले से हाई अलर्ट पर रखा गया और 30 जिलों में रह रहे सभी लोगों को अभी से सुरक्षित इलाकों में पहुचाने का काम भी किया जा रहा है बता दे कि पूर आनुमान के मुताबिक 1999 के सूपर साइकलोन के बाद फैनी को सबसे खतरनाच चकरवात माना जा सकता है इस दोरान हवा की रफतार 175 किलोमेटर प्रती घंटे के आसपास रहने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है और साथ ही चकरवात के चलते ओडिशा में सभी स्कूल कॉलेजों को सुरक्षित इस्थानों पर बच्चों को पहुचाने के लिए कहा गया और सभी स्कूल कॉलेजों को अगले 15 दिनों तक बंद रहने के लिए कहा गया और साथ ही सभी डॉक्टरों को और सभी जितने भी करमचारी है उनकी छुटियां भी 15 मई तक रद कर दी गई तक कि किसी भी आपातकाल से निपटने के लिए सभी करमचारी पहले से तयार रहें